हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? मित्रों, हम लोग एनिमल फाइलम का अध्ययन कर रहे हैं, जिसमें हमने पीछे प्रोटोजोआ के जो भी कैरेक्टर्स हैं उसके बारे में अध्ययन कर लिया है। ठीक है, तो आज हम पिछले वीडियो में हमने आपसे कहा था कि हम अब प्रोटोजोआ के जीनस के बारे में अध्ययन करेंगे। जैसा कि यहाँ पहले ही देख सकते हैं, हमने लिख रखा है यूग्लीना विरिडिस। ठीक है, तो यहाँ जो हमारा पहला जीनस पढ़ना है वह है यूग्लीना विरिडिस। ठीक है, यूग्लीना उसका जीनस, विरिडिस उसकी स्पीसीज। ठीक है, तो सबसे पहले हम इसके सिस्टमेटिक क्लास <clears throat> position या क्लासिफिकेशन की बात करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज से हम यूग्लीना विरिडिस। ठीक है, सबसे पहले इसका हम क्लासिफिकेशन देख लेते हैं, जिसमें हमारा ये फाइलम, तो फाइलम आप जान ही रहे हैं हम क्या पढ़ रहे हैं, प्रोटोजोआ। ठीक है, फाइलम क्या है, प्रोटोजोआ। सब फाइलम क्लासिफिकेशन आपको याद ही होगा, सार्कोमैस्टिगोफोरा। ठीक है, सुपर क्लास मैस्टिगोफोरा। ठीक है, क्लास फाइटोमैस्टिगोफोरा। ठीक है, आर्डर की बात करें तो यूग्लिनिडा, यूग्लिनिडा। ठीक है, जीनस यूग्लीना पहले बताया आपको, और स्पीसीज है विरिडिस। ठीक है, ये इसका सिस्टमेटिक क्लासिफिकेशन या सिस्टमेटिक पोजीशन है। ठीक है, ये याद रखिएगा आप, पूछा जाता है, यहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं किस क्लास का या किस ऑर्डर का है ये, तो क्लास क्या है, फाइटोमेस्टिगोफोरा। ठीक है, और order Euglenida, genus Euglena, species viridis. Clear है। सम कॉमन कैरेक्टर्स की बात करें कि कैसे शुरू होता है आपका यूग्लीना, तो सबसे पहला जो इसका कैरेक्टर है उसमें क्या होंगे, organism with eye like photoreceptive organ. ठीक है, इसमें क्या होते हैं, आई लाइक फोटोरिसेप्टिव ऑर्गन पाए जाते हैं। तो ग्रीन ऑर्गेनिज्म होते हैं मोस्टली। ठीक है, कैरेक्टर्स की बात कर रहे हैं तो ग्रीन ऑर्गेनिज्म, ठीक है, with eye like photoreceptive structure, with eye like photoreceptive स्ट्रक्चर्स, ठीक है। फोटो रिसेप्टिव मतलब जो लाइट को एब्जॉर्ब करने का कार्य करेंगे, और वो कैसा है, आई लाइक स्ट्रक्चर है, इसको हम स्टिग्मा के नाम से भी जानते हैं, इसकी चर्चा हम आगे करेंगे। अभी ये जनरल कैरेक्टर्स है, ठीक है। उसके बाद आपने पढ़ा है कि ये कनेक्टिंग लिंक्स हैं, connecting connecting links between animal and plants, plants या एनिमल्स या प्लांट और एनिमल के बीच की ये कनेक्टिंग लिंक्स हैं। तो कौन-कौन से कैरेक्टर्स हैं जिनको एनिमल से मिलते हैं, तो हम कह सकते हैं एनिमल कैरेक्टर, इसका जरा देख लीजिए, एनिमल कैरेक्टर, ठीक है। एनिमल कैरेक्टर क्या है, प्रेजेंस ऑफ गलेट, निगल द्वार, ठीक है। ये जो गलेट है इसका पाया जाना क्या है, ये एनिमल कैरेक्टर है, ठीक है। साथ ही साथ कंट्रैक्टाइल वैक्यूल, कंट्रैक्टाइल वैक्यूल और होलोजोइक न्यूट्रिशन, होलोजोइक न्यूट्रिशन, ये इसके एनिमल कैरेक्टर हैं, ठीक है। और प्लांट कैरेक्टर की बात करते हैं, प्लांट कैरेक्टर, ठीक है। तो प्लांट कैरेक्टर में क्या है, सबसे पहले तो ये क्या है, इसमें देखिए यहाँ फोटो रिसेप्टिव स्ट्रक्चर पाए जाते हैं जो लाइट को एब्जॉर्ब करेंगे, ठीक है। और उसमें पाया जाएगा क्रोमैटोफोर, क्रोमैटोफोर्स पाए जाएंगे, ठीक है। और ये क्रोमैटोफोर्स पाए जा रहे हैं और रिसेप्टिव ऑर्गन्स पाए जा रहे हैं, इसलिए इसके पास एबिलिटी होगी फोटोसिंथेसिस की, and have ability to photosynthesis, ठीक है। और इसमें क्या होंगे, आपके फोटोसिंथेसिस की एबिलिटी पाई जाएगी, ठीक है। ये तो क्या है, आपके प्लांट कैरेक्टर हैं, इसीलिए इसको हमने यहाँ न्यूट्रिशन की अगर बात की तो न्यूट्रिशन आपने पीछे पढ़ा था कि ये मिक्सोट्रॉफिक होते हैं, that means holozoic and holophytic, ठीक है, मतलब प्लांट लाइक और एनिमल्स लाइक। क्लियर है। फ्रेश वाटर होते हैं, मतलब फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं, फ्रेश वाटर। फ्लैजलेट्स होते हैं, दैट मीन्स फ्लैजेला पाई जाती है, इसीलिए इसको देखिए रखा गया है मैस्टिगोफोरा में, जिसमें फ्लैजेल क्या हो, मूवमेंट फ्लैजेला के द्वारा होता है, ठीक है। बॉडी जो होती है स्पाइंडल शेप्ड होती है, स्पाइंडल शेप्ड, ठीक है, spindle shaped that means anterior जो होगा वो राउंडेड होगा, एंटीरियर चलिए आते हैं। देखिए हमने कहा कि इसकी जो बॉडी होगी वो स्पाइंडल शेप्ड होगा और जो एंटीरियर एंड है फ्रेंड्स वो कैसा होगा, एंटीरियर एंड राउंडेड होगा, ठीक है। एंटीरियर एंड कैसा है, राउंडेड है, ठीक है। अब मिडिल एंड की बात करें हम तो मिड पार्ट जो होता है इसका, यूग्लीना का मिड पार्ट ऑइडर शेप्ड है। ऑइडर शेप्ड का मतलब होता है कि बीच में धंसा हुआ फिर फूला हुआ, बीच में धंसा हुआ फिर फूला हुआ, इस तरह का मिड पार्ट देखने को मिलेगा, तो ऑइडर शेप, ठीक है। And posterior end is pointed, ठीक है, और पोस्टीरियर एंड कैसा है, वो पॉइंटेड है। क्लियर है। तो यहाँ हम देख रहे हैं स्पाइंडल शेप्ड है, इंटीरियर एंड राउंडेड है, मिड पार्ट आउटर शेप्ड है और पोस्टीरियर एंड कैसा है, पॉइंटेड है, ठीक है। नोट कर लीजिएगा आप ना। और पोस्टीरियर एंड से ही क्या होते हैं आपके फ्लेजेला निकलते हैं, from and sorry anterior end से, ठीक है, एंटीरियर एंड से ही आपके फ्लेजेला लिखते हैं। तो from anterior end arise a whip like structure called flagella, ठीक है। एंटीरियर एंड से क्या होते हैं, फ्लैजेला लाइक स्ट्रक्चर देखने को मिलते हैं, ठीक है। ये तो जनरल कैरेक्टर है। अब उस जब हम यूग्लीना का स्ट्रक्चर पढ़ेंगे, ठीक है, तो स्ट्रक्चर में हम पढ़ते हैं कि उसमें पेलकिल्स पाए जाते हैं, कौन-कौन सी संरचनाएं पाई जाती हैं, उनका क्या काम है, ठीक है। तो इतना तो आप इसका क्लासिफिकेशन, ये जनरल कैरेक्टर जिसको हम यूग्लीना की शुरुआत में पढ़ रहे हैं, तो इतना नोट कर लीजिए। उसके बाद हम चलते हैं, इसको जो सबसे पहले हमको पढ़ना है वो है पेलकिल, ठीक है, तो नोट कर लीजिएगा। चलिए मैंने इस, इसके स्ट्रक्चर में बताया कि सबसे पहले हम बात करेंगे पेलकिल की, ठीक है। तो आइए हमारा अगली हेडिंग होगी पेलकिल। पेलकिल मैंने आपको बताया था कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन के नीचे एक महीन आवरण पाया जाता है, ठीक है, एक थिन मेम्ब्रेनस लेयर पाई जाती है जिसको हम क्या कह रहे हैं, पेलकिल। तो पेलकिल क्या है, lies beneath plasma membrane, lies beneath plasma membrane, ठीक है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के ठीक नीचे क्या होती हैं आपकी पाई जाती हैं पेल्किल। ठीक है, और ये जो बनी होती हैं made up of protein, protein का बना होता है। पेल्किल किसका बना है? प्रोटीन का बना है। ठीक है, सेलुलोज इसमें नहीं पाए जाते, तो नॉट कंटेन सेलुलोज। ठीक है, प्रोटीन पाई जाती है लेकिन सेलुलोज नहीं पाए जाते हैं। ठीक है, और इसी पेल्किल के नीचे क्या होते हैं, म्यूकस सिक्रेटरी ऑर्गन पाए जाते हैं। ठीक है, जिसको म्यूसीफेरस बॉडी के नाम से भी जानते हैं। तो beneath pel pellicle mucus secreting mucus secreting muciferous bodies और माइक्रोट्यूब्यूल आर प्रेजेंट. ठीक है, मतलब पेल्किल के नीचे क्या होते हैं, म्यूकस चिपचिपे पदार्थ का स्रावण करने वाली संरचना पाई जाती है, जिसको हम क्या कह रहे हैं, म्यूसीफेरस बॉडीज या माइक्रोट्यूब्यूल प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, याद रखिएगा। एक चीज और, इसके जो पेल्किल होते हैं इसमें रिज और ग्रूव, मतलब खांच और उभार। ठीक है, मतलब एक जगह गड्ढा फिर उभार, गड्ढा और उभार, इस तरह की संरचनाएं देखने को मिलती हैं। तो रिज एंड ग्रूव अरेंजमेंट, ठीक है, found in pellicle, found in pellicle. ठीक है, पेल्किल में क्या होते हैं, रिज और ग्रूव अरेंजमेंट देखने को मिलता है। क्लियर है, नोट कर लीजिए आप। आगे चलते हैं, बात करते हैं साइटोप्लाज्म की। साइटोप्लाज्म, ठीक है, साइटोप्लाज्म जो होता है वो दो भागों में बटा होता है, इक्टोप्लाज्म और इंडोप्लाज्म। साइटोप्लाज्म मैंने बताया कि ये दो भागों में बटा है, इक्टोप्लाज्म और इंडोप्लाज्म। सबसे पहले बात करते हैं इक्टोप्लाज्म की। इक्टोप्लाज्म में क्या होते हैं, आपके म्यूसीफेरस बॉडीज पाई जाएंगी और माइक्रोट्यूब्यूल्स पाए जाएंगे, जो कि कहाँ है, आपके पेल्किल के जस्ट नीचे। तो इक्टोप्लाज्म मतलब कि जो मेम्ब्रेन के ठीक चारों तरफ प्लाज्म पाया जा रहा है उसको हम क्या कह रहे हैं, इक्टो। इक्टो मतलब यहाँ मेम्ब्रेन से है, ठीक है। तो ये इक्टोप्लाज्म जो आपके मेम्ब्रेन के चारों तरफ का प्लाज्म है उसको हम इक्टोप्लाज्म कह रहे हैं, और इसमें पाए जाएंगे म्यूसीफेरस बॉडी और माइक्रोट्यूब्यूल। ठीक है, अगर इंडोप्लाज्म की बात करें हम, ठीक है, इंडोप्लाज्म तो fluid like granular central zone, granular central zone, ठीक है, सेंट्रल जोन में जो ग्रेन्यूल फ्लूइड पाए जाते हैं उसको हम क्या करें, इंडोप्लाज्म कह रहे हैं। कंटेनिंग द न्यूक्लियस, और क्या कहेगा इसमें क्या पाए जाएंगे, न्यूक्लियस पाए जाएंगे, containing the nucleus and several inclusion body. ठीक है, इंक्लूजन बॉडी जो तेल की बूंदों को मतलब क्या करेंगी, भोजन को संचित करने का काम कर रहे हैं। अभी इसकी चर्चा भी आगे हम कर लेंगे। ठीक है, तो इंडोप्लाज्म में क्या होंगे आपके सेंट्रल जोन में पाया जा रहा है, एक्टोप्लाज्म क्या हो रहे हैं, पेरिफेरल पे पाए जा रहे हैं अंदर की तरफ से, उसमें म्यूसिफेरस बॉडी, माइक्रोट्यूबुल्स देखने को मिलेंगे। जबकि इंडोप्लाज्म में आपके क्या होंगे, सेंट्रल में न्यूक्लियस देखने को मिलेगा और सेवरल इंक्लूजन बॉडीज देखने को मिलेंगे। ठीक है, आगे हम बात करते हैं रिजर्वायर की। ठीक है, दिख रहा है आपको रिजर्वायर। ठीक है, रिजर्वायर दो तरह के होते हैं, एक साइटोफेरिंग्स होता है, एक साइटोस्टोम होता है। ठीक है, साइटोफेरिंग्स का मतलब है कि ये गलेट, निगल, ठीक है, और साइटोस्टोम, साइटो मतलब सेल, स्टोम माने माउथ, सेल माउथ की बात हो रही है। तो यहाँ दो तरह के रिजर्वायर पाए जाते हैं। ठीक है, एक होता है साइटोफेरिंग्स और इसी को हम गलेट कह रहे हैं, G U double L E T, gullet या सेल गलेट। ठीक है, और दूसरा मैंने आपको बताया कि साइटोस्टोम या सेल माउथ। तो रिजर्वायर में दो पार्ट्स हैं, सेल गलेट और सेल माउथ। यहाँ चर्चा करते हैं आगे, थोड़ा सा देखिएगा आप, जो एंटीरियर एंड होते हैं वो थोड़ा सा ब्लंट होकर के इनवेजिनेट हो जाते हैं। ठीक है, और उसी रचना को हम क्या कहते हैं, रिजर्वायर। ठीक है, फ्लेज मतलब आप यूग्लीना का जब स्ट्रक्चर देखेंगे तो एंटीरियर एंड क्या है, जो आंतरिक लेयर है वो थोड़ा सा ब्लंट होकर के इनवेजिनेट मतलब कि घूम जाती है। जब उस घूमी हुई रचना को ही हम क्या कह रहे हैं, रिजर्वायर कह रहे हैं। तो कह सकते हैं कि all the blunt all the blunt anterior end a flask, anterior end, anterior end a flask shaped invagination, invagination present called reservoir. और इसी को हम क्या कह रहे हैं, रिजर्वायर कह रहे हैं, ठीक है। या इसी को हम फ्लैजरल सेक के नाम से भी जानते हैं, फ्लैजिलर सैक, ठीक है। चूंकि यहाँ से ही फ्लैजेला क्या होंगे, एराइज होंगे, इसलिए इसको हम फ्लैजिलर सेक के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। और इसमें दो तरह की संरचनाएं पाई जाएंगी, यहाँ हमने आपको बता दिया, सेल गलेट होगा या तो सेल माउथ पाया जाएगा, ठीक है। जो ये जो इसकी एक्सटर्नल ओपनिंग होगी उसको हम कहेंगे साइटोस्टोम। तो इट्स एक्सटर्नल ओपनिंग, रिजर्वायर की जो एक्सटर्नल ओपनिंग होगी, external opening is called cytostome. उसको हम क्या कह रहे हैं, साइटोस्टोम कह रहे हैं, ठीक है। जो रिजर्वायर की एक्सटर्नल ओपनिंग है उसको हम साइटोस्टोम के नाम से जानते हैं, ठीक है। ये क्या होते हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के द्वारा लाइंड होते हैं और पेलकिल नहीं पाए जाते हैं, ठीक है। तो कह सकते हैं कि the reservoir, the reservoir is lined by plasma membrane, ठीक है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन से होते हैं विदाउट पेलकिल, लेकिन पेलकिल नहीं पाया जाता। याद रखिएगा ये लाइन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। रिजर्वायर में पेलकिल एब्सेंट होता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन पाए जाते हैं लेकिन पेलकिल एब्सेंट होता है, ठीक है। और ये एक्सटर्नल ओपनिंग जो होगी वो क्या होगी, साइटोस्टोम कहलाएगी। और जो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होगा अंदर की तरफ उसको हम सेल गलेट या साइटोफेरिंग्स के नाम से जानेंगे। तो साइटोफेरिंग्स और साइटोस्टोम दोनों किस में पाए जाएंगे, रिजर्वायर में पाए जाएंगे। क्लियर है, याद रखिएगा, ठीक है। फ्लैजेला की अगर हम बात कर लें, यहाँ पे जरा देखिएगा, फ्लैजेला ना। ये यूग्लीना में फ्लैजेला की बात करें हम तो यूग्लीना में जो फ्लैजेला होता है उसमें नाइन प्लस टू का अरेंजमेंट देखने को मिलता है। तो नाइन प्लस टू अरेंजमेंट ये पीछे आपको बता दिया गया है क्या है नाइन और क्या है टू, ठीक है, नाइन पेरीफेरल और टू सेंट्रल, ठीक है, इस तरह के माइक्रोट्यूबुल्स की बात है ना। और स्टिकोनिमेटिक होते हैं, स्टिकोनिमेटिक, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है यहाँ फ्लैजेला के लिए कि यूग्लीना का जो फ्लैजेला है वो किस टाइप का है, तो वो फ्लैजेला है स्टिकोनिमेटिक। स्टेकोनिमेटिक का मतलब होता है कि यूनिलेटरल रॉ ऑफ मैस्टिगोफोरस, मतलब जब क्या हो सभी एक रो में ही पाए जाएं तब उसे हम क्या कहेंगे, स्टिकोनीमक, मतलब यूनिलेटरल रोज ऑफ मैस्टिगोनीम्स, मैस्टिगोनीम्स, ठीक है। अब मैस्टिगोनीम्स की अगर हम बात करें तो जरा देखिएगा यहाँ अगर आपको दिखाई देगा, सपोज that ये फ्लैजेला है, तो फ्लैजेला में क्या होती है, इस तरह के हेयर लाइक स्ट्रक्चर पाए जाते हैं, ठीक है, जिसको नाम दिया जा रहा है क्या, मैस्टिगोनीम्स। तो ये मैस्टिगोनीम्स यहाँ पे फ्लैजेला में मैस्टिगोनीम्स पाए जाते हैं, इसीलिए इस टर्म को दिया गया है स्टिकोनिमेटिक। क्लियर है, याद रखिएगा। अगर हम फ्लैजेला की बात करें तो यूग्लीना जो होता है वो बाईफ्लैजलेट होते हैं, यूग्लीना is बाईफ्लैजलेट्स, ठीक है फ्रेंड्स। यूग्लीना कैसे होते हैं, बाईफ्लैजलेट्स होते हैं। दो तरह के फ्लैजेला पाए जाएंगे, शॉर्ट फ्लैजेला और लॉन्ग फ्लैजेला, ठीक है। शॉर्ट फ्लैजेला जो होते हैं वो आपके रिजर्वायर के साथ जुड़े होते हैं, तो कन्फाइंड विथ रिजर्वायर, याद रखिएगा। दो फ्लैजेला पाए जाते हैं, जो छोटा वाला होता है वो रिजर्वायर के साथ जुड़ा होता है, ठीक है, तो कन्फाइंड विथ रिजर्वायर। और जो लॉन्ग फ्लैजेला होते हैं वो comes out from cytostome, comes out from cytostome, मतलब वो साइटोस्टोम के द्वारा क्या होते हैं, बाहर निकल आते हैं, ठीक है। और जो छोटे वाले होते हैं वो रिजर्वायर के साथ जुड़े रहते हैं, रिजर्वायर के साथ ही लगे रहते हैं। तो दो फ्लैजेला पाए जाएंगे, शॉर्ट और लॉन्ग, एक बाहर निकल आएगा और एक रिजर्वायर के साथ ही लगे रहेंगे, ठीक है।
और यहाँ जो ये ओरिजिनेट होते हैं, ओरिजिनेशन की बात करें तो बाई फ्लैजलेट्स जो दोनों फ्लैजेला हैं ओरिजिनेट्स फ्रॉम काइनेटोसोम। पीछे आपने पढ़ा है जो उसकी ओरिजिन है काइनेटोसोम या ब्लीफेरोब्लास्ट के नाम से भी जानते हैं, ब्लीफेरोब्लास्ट, ठीक है, याद रखिएगा ये फ्लैजेला के बारे में है। तो ओरिजिनेट्स फ्रॉम काइनेटोसोम या ब्लीफेरोब्लास्ट। आगे हमारी हेडिंग है पैराफ्लेजुलर बॉडी। पहला पैराफ्लेजुलर बॉडी क्या है मैं आपको बता दूं। जैसे जो लॉन्ग वाला फ्लैजेला निकल रहा है, सपोज that ये यूग्लीना है, ठीक है ना। अब यहाँ से ये देखिए short flagella confined to reservoir, मैंने बताया था कि दो तरह के फ्लैजेला पाए जाएंगे, तो ये क्या होंगे, रिजर्वायर के अंदर ही हैं, और एक यहाँ से क्या है साइटोस्टोम से बाहर निकल गया है। इसी पर बहुत सारी ऐसी संरचनाएं पाई जा रही हैं जिसको आपने मैस्टिगोनिम्स के नाम से जाना था, ठीक है। ये जो लार्ज फ्लैजेला, इसका जो लास्ट वाला इंड है, मतलब जो रिजर्वायर के अंदर है, इसके साइड पे क्या होता है, ये स्वेलिंग होता है, ठीक है, फूल जाती हैं। और इस फूले हुए भाग को ही हम क्या कह रहे हैं, पैराफ्लैजेलर बॉडी, ठीक है, पैराफ्लैजेलर बॉडी। इसका काम क्या है, ये फोटो रिसेप्टिव की तरह काम करता है, that means light को रिसेप्ट करने का कार्य करता है, ठीक है। इसमें एक पदार्थ पाया जाता है, नाम है लैक्टोफ्लेविन, ठीक है, जो सेंसिटाइजर का काम करते हैं, जिसकी उपस्थिति में ये क्या होते हैं, सेंसिटाइज हो जाते हैं। That means light को रिसीव करने के बाद ये सेंस उद्दीपित हो जाते हैं। क्लियर है। तो पैराफ्लेजुलर बॉडी, और एक मैंने आपको बताया था ठीक ये जहाँ ये पाया जा रहा है इसके बगल में पाए जाते हैं कंट्रैक्टाइल वैक्यूल्स, ठीक है। कंट्रैक्टाइल वैक्यूल्स के अपोजिट साइड में क्या होते हैं, आपकी स्ट्रक्चर पाई जाती है इस तरह की, और यह स्ट्रक्चर आपका कहलाता है स्टिग्मा, ठीक है। इसी स्ट्रक्चर को आप स्टिग्मा, रेड स्पॉट या आई स्पॉट के नाम से जानते हैं। ये भी फोटो रिसेप्टर होते हैं, इसमें हिमेटोक्रोम्स पाए जाते हैं, ठीक है, जो कि लाइट को एब्जॉर्ब करने का कार्य कर रहे हैं। साथ ही साथ कैरोटिनॉइड भी पाया जाता है जो कि आपके गाजर में पाए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ गाजर में कैरोटिनॉइड्स, हिमेटोक्रोम्स, ये आपके स्टिग्मा, ये जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं इसको हमने नाम दिया है स्टिग्मा। और यहाँ जो लार्ज वाला फ्लैजेला है, इस ये राउंडेड एंड जो होते हैं यहाँ आपके रिजर्वायर में, उसका लेटरल भाग क्या होता है, थोड़ा सा स्वेल हो जाता है, फूल जाता है, उसको हमने कहा पैराफ्लेजुलर बॉडी। तो हमारी जो अगली हेडिंग है फ्रेंड्स वो है पैराफ्लेजुलर बॉडी।
ठीक है, पैराफ्लैजेलर बॉडी। कंफ्यूज नहीं होना है, स्टिग्मा और पैराफ्लैजेलर बॉडी दोनों क्या करते हैं, फोटो रिसेप्टर ऑर्गन या फोटो रिसेप्टर अपैरेटस की तरह कार्य करते हैं। ठीक है, बस दोनों में अंतर क्या है, यहाँ हिमेटोक्रोम्स पाए जाएंगे या हिमेटोक्रोम न पा करके लैक्टोफ्लेविन एक पदार्थ पाया जाता है जिसके कारण वो सेंसिटाइज होते हैं। ठीक है, चलिए तो बात करते हैं the long flagellum bear a, the long flagellum bear a lateral swelling. ठीक है, इसमें क्या होती है, लेटरल स्वेलिंग पाई जाती हैं और इसी लेटरल स्वेलिंग को हम क्या कह रहे हैं, पैराफ्लेजलर बॉडी। और कहाँ, within the reservoir, within the reservoir. ठीक है, रिजर्वायर के अंदर। और ये स्ट्रक्चर कहाँ पाया जा रहा है, रिजर्वायर के अंदर। इसी को कह रहे हैं हम पैराफ्लेजलर बॉडी। ठीक है, और ये काम कैसा करेगा, एक्ट एज फोटोरिसेप्टर। ठीक है, याद रखिएगा पैराफ्लेजलर बॉडी कैसे काम करेंगे, photo receptor, that means light को एब्जॉर्ब या रिसीव करने का कार्य करेंगे। क्लियर है। चलिए, और क्या पाए जाते हैं, एंड कंटेन लैक्टोफ्लेविन। ठीक है, लैक्टोफ्लेविन पाए जाते हैं एज सेंसिटाइजर, सेंसिटाइजर के रूप में। ये यहाँ से मोस्ट लाइन है। पैराफ्लैजेलर क्या है कि जो फ्लैजेला, लंग वाला फ्लैजेला है, उसका जो ये इंड है रिजर्वायर के अंदर, ये लेटरली क्या होते हैं, स्वेल अप हो जाते हैं, मतलब फूल जाते हैं। और फूलने के बाद वो क्या कहलाते हैं, पैराफ्लैजेलर बॉडी कहला रही है। और ये फोटो रिसेप्टर की तरह काम करते हैं। ठीक है, फोटो रिसेप्टर। और क्या पाया जाता है इसमें, लैक्टोफ्लेविन पाए जाते हैं, जिसके कारण ये उद्दीपित होते हैं, सेंसिटाइज होते हैं। ठीक है, चलिए आगे हम आप बात करें तो अगली हेडिंग हमारा स्टिग्मा। मोस्टली स्टिग्मा आप प्लांट में पढ़ते हैं, वो आपका कहाँ पाया जा रहा है, आपके यूग्लीना विरिडिस में भी स्टिग्मा देखने को मिलता है। ठीक है, तो हमने आपको बताया कंट्रैक्टाइल वैक्यूल्स के अपोजिट साइड में क्या होते हैं, कुछ स्ट्रक्चर संरचना पाई जाती है जिसको हम क्या कह रहे हैं, स्टिग्मा। ठीक है, ये स्पॉट मतलब धब्बे जैसी संरचनाएं पाई जा रही हैं और उस स्पॉट को हम आई स्पॉट या रेड स्पॉट के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, चलिए तो लाइंग कहाँ पाया जाएगा, lying near the reservoir, नियर द रिजर्वायर, ठीक है, रिजर्वायर के नजदीक पाया जा रहा है, ठीक है। On, on the side opposite to that of contractile vacuole, contractile vacuoles, ठीक है, कंट्रैक्टाइल वैक्यूल्स के अपोजिट साइड में क्या होते हैं आपके पाए जाते हैं स्टिग्मा, ठीक है ना। और ये क्या है, मैंने आपको पहले बताया कि ये लाइट सेंसिटिव ऑर्गन है, लाइट सेंसिटिव, ठीक है, spot, also called as eye spot या रेड स्पॉट। याद रखिएगा, मैंने बताया कि ये लाइट सेंसिटिव स्पॉट है, इसको हम आई स्पॉट या रेड स्पॉट के नाम से भी जानेंगे। क्लियर है। यहाँ जो लाइट स्पॉट या आई स्पॉट है, इसमें क्या होते हैं, बहुत सारे ग्रेन्यूल्स, लाइट सेंसिटिव सबस्टेंस पाए जाते हैं और उसका नाम है क्या, हीमेटोक्रोम्स। तो प्रेजेंट लाइट सेंसिटिव ग्रेन्यूल या सबस्टेंस, नाम क्या है, हीमेटोक्रोम, हीमेटोक्रोम। याद रखिएगा, ये हीमेटोक्रोम कहाँ पाया जा रहा है, हीमेटोक्रोम पाया जा रहा है स्टिग्मा में या आई स्पॉट में। साथ ही साथ कैरोटीनॉयड भी प्रेजेंट होता है, कैरोटीनॉयड आल्सो प्रेजेंट, ठीक है, कैरोटीनॉयड भी क्या होते हैं, पाए जाते हैं। Clear, carotenoid, carotenoid also present. Clear है। चलिए, तो हम यहाँ बात कर सकते हैं कि पैराफ्लेजुलर बॉडी और स्टिग्मा, देखिए दोनों क्या कर रहा है, लाइट को एब्जॉर्ब करने का काम करते हैं। तो हम कह सकते हैं कि पैराफ्लेजुलर बॉडी प्लस स्टिग्मा या आई स्पॉट दोनों कैसे काम करेंगे, दोनों काम करेंगे फोटो रिसेप्टिव ऑर्गन का या फोटो रिसेप्टिव अपैरेटस की तरह काम करते हैं, अपैरेटस, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है। अपैरेटस की तरह कौन काम कर रहा है, पैराफ्लेजुलर बॉडी या स्टिग्मा, दोनों आपके लाइट सेंसिटिव ऑर्गन की तरह काम करते हैं। एक में लैक्टोफ्लेविन्स पाए जाते हैं, दूसरे में हीमेटोक्रोम और कैरोटीनॉइड पाए जाते हैं, ठीक है। चलिए, न्यूक्लियस की अगर हम बात करें, न्यूक्लियस, ठीक है, तो यहाँ जो न्यूक्लियस है फ्रेंड्स वो वेसिकुलर न्यूक्लियस पाया जाता है, ठीक है। इसकी चर्चा हम पीछे कर चुके हैं। तो अगर हम बात करें कि यूग्लीना में न्यूक्लियस कैसा होता है, तो न्यूक्लियस कैसा है, सिंगल वेसिकुलर न्यूक्लियस, ठीक है, सिंगल वेसिकुलर न्यूक्लियस पाया जाता है, ठीक है। और कहाँ पाया जाता है, ये सेंट्रल में होते हैं, lies central in endoplasm, endoplasm, ठीक है, कहाँ होते हैं, इंडोप्लाज्म के सेंट्रल में पाए जाते हैं, ठीक है। Towards the end of, towards the end of posterior, posterior end की तरफ, ठीक है, कहाँ, पोस्टीरियर एंड की तरफ पाए जाते हैं, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है, कंटेन लार्ज सॉलिड बॉडी, ठीक है, लार्ज सॉलिड बॉडी, या इसी को न्यूक्लियोलस या काइनेटोसोम या कैरियोसोम। तो न्यूक्लियोलस ऑफ क्रोमेटिन, यहाँ ऑफ कर देते हैं, ऑफ क्रोमेटिन, क्रोमेटिन का न्यूक्लियोलस पाया जाता है, जिसको हम क्या कह रहे हैं, इंडोसोम या कैरियोसोम। इसको हम क्या कहेंगे, इंडोसोम या कैरियोसोम, ठीक है। तो सिंगल वेसिकुलर न्यूक्लियस पाया जाता है और ये सेंटर में पाए जाते हैं और पोस्टीरियर एंड की तरफ पाए जाते हैं। कंटेन करते हैं लार्ज सॉलिड बॉडी या nucleolus of chromatin called endosome या कैरियोसोम कहा जाता है, ठीक है। और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो होते हैं, nuclear membrane is a double membrane. Nuclear membrane कैसा है, डबल मेम्ब्रेन है, perforated by a pore, perforated by a pore, ठीक है, जो एक छिद्र द्वारा क्या होते हैं, खुलते हैं। क्लियर है? चलिए इतना आप नोट कर लीजिए, फिर आगे चलते हैं।
चलिए फ्रेंड्स आगे चलते हैं, बात करते हैं कंट्रक्टाइल वैक्यूल्स के। तो कंट्रक्टाइल वैक्यूल्स क्या होते हैं? एसोसिएटेड विथ रिजर्वायर, ये रिजर्वायर के साथ जुड़े होते हैं। बहुत सारे छोटे छोटे वैक्यूल्स आपस में जुड़ करके एक बड़े से लार्ज वैक्यूल का निर्माण करते हैं, जिसको हम कंट्रक्टाइल वैक्यूल्स कहते हैं। कंट्रक्टाइल वैक्यूल्स का काम क्या है कि ये वाटर के साथ कोई वेस्ट मटेरियल जो कि इनके मेटाबॉलिक एक्टिविटी के कारण बने हुए हैं उनको ये रिजर्वायर में पहुंचाते हैं। रिजर्वायर के साथ वो गलेट साइटोफेरिंग से होते हुए साइटोस्टोम के द्वारा फिर से बाहर निकाल दिए जाते हैं। ठीक है, तो मोस्टली आपको यहाँ बस याद रखना है कि इसका काम क्या है कि ये वेस्ट प्रोडक्ट वाटर के साथ साथ वेस्ट प्रोडक्ट को फिर क्या करते हैं, रिजर्वायर के साथ बाहर निकालने का कार्य करते हैं। और ये रिजर्वायर के साथ जुड़े होते हैं, मतलब रिजर्वायर के ठीक बगल में पाए जाते हैं। साथ ही साथ बहुत सारे छोटे छोटे वैक्यूल्स आपस में जुड़ करके एक बड़े से वैक्यूल का निर्माण करते हैं और उसको हमने नाम दिया है कंट्रक्टाइल वैक्यूल्स। कंट्रक्टाइल वैक्यूल्स हमने इसलिए कहा क्योंकि ये क्या होते हैं, सिकुड़ रहे हैं, फैल रहे हैं, सिकुड़ रहे हैं, फैल रहे हैं, इस तरह के, मतलब जिसके कारण वाटर इंटर्स और इन पानी क्या हो रहा है, बाहर हो रहे हैं, अंदर हो रहे हैं, इसलिए वह प्रक्रिया, इसलिए इसको हमने नाम दिया है कंट्रक्टाइल वैक्यूल। तो नेक्स्ट हमारा हेडिंग है कंट्रक्टाइल वैक्यूल, कंट्रैक्टाइल वैक्यूल। ठीक है, वैक्यूल मतलब खाली स्थान, रिक्तिका आप जानते ही हैं। ठीक है, तो यहाँ भी क्या है, बहुत सारे स्मॉल, तो पहला मैंने आपको बताया कि ये क्या होगा, associated with, associated with reservoir, reservoir के साथ ये क्या होते हैं, जुड़े होते हैं। ठीक है, रिजर्वायर के साथ ये जुड़े होते हैं। क्लियर है? मैंने आपको बताया कि बहुत सारे क्या होते हैं, छोटे छोटे एसेसरी वैक्यूल्स आपस में मिलकर के एक लार्ज वैक्यूल्स का निर्माण करते हैं और उसी को हम क्या कह रहे हैं, कंट्रक्टाइल वैक्यूल्स। ठीक है, तो कह सकते हैं कि it is surrounded by, it is surrounded by several small, several small accessory vacuole which probably fuse together, fuse together to form large vacuole, जो आपस में जुड़ करके एक बड़े से वैक्यूल का निर्माण करता है। ठीक है, ये मैंने आपको पहले बताया कि ये करते क्या है कि ये अलोंग के मतलब पानी के साथ साथ जो भी मेटाबॉलिक एक्टिविटी के कारण वेस्ट मटेरियल हुए हैं उनको कहते हैं डिस्चार्ज, मतलब बाहर निकालने का कार्य करते हैं। तो इसका अगर हम काम करें तो play role in discharge of water along with waste product of metabolism, product of metabolism, ठीक है, और टू आउटसाइड बाया आउटसाइड बाया किसके द्वारा, वहां से ये रिजर्वायर में भेजेंगे, तो रिजर्वायर में चला गया। रिजर्वायर में मैंने बताया था दो संरचना, गलेट जिसको हमने कहा था साइटोफेरिंग्स, ठीक है, वहां से ये साइटोफेरिंग्स में चले गए और साइटोफेरिंग्स के द्वारा ये साइटोस्टोम में, ठीक है, और साइटोस्टोम के द्वारा साइटोस्टोम बाहर की तरफ खुल जाएंगे और वेस्ट पानी के साथ साथ वेस्ट मटेरियल भी क्या होगा, बाहर निकल जाएगा। ठीक है, ये तो था कंट्रैक्टाइल वैक्यूल्स। अब हम बात करते हैं क्रोमैटोफोर्स, क्रोमैटोफोर या क्लोरोप्लास्ट। ठीक है, that means Euglena के अंदर कौन सा रंजक या रंग पाया जाता है जिसकी उपस्थिति में ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं, जिसके टाइप में मैंने कहा था कि ये प्लांट तरह होते हैं। तो यूग्लीना क्या होते हैं, ग्रीन होते हैं due to the presence of green colour, due to the presence of chromatophores. तो इसमें क्रोमैटोफोर्स पाए जाते हैं, पहला पॉइंट क्रोमैटोफोर्स प्रेजेंट, ठीक है, और साथ ही साथ chlorophyll A and chlorophyll B, ठीक है, और बीटा कैरोटीन आल्सो प्रेजेंट, ठीक है, क्लियर है। और साथ ही साथ एक चीज और, इनके क्लोरोप्लास्ट में क्या होते हैं, प्रोटीनियस पायरिनॉइड पाए जाते हैं, प्रोटीनियस पायरिनॉइड प्रेजेंट। पायरिनॉइड आप जानते हैं, पायरिनॉइड क्या होते हैं, जब क्लोरोप्लास्ट में क्या होते हैं, भोजन बनते हैं तो वो भोजन पायरिनॉइड्स में आकर के ही संचित होते हैं, ठीक है। तो प्रोटीनियस पायरिनॉइड्स क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और पायरिनॉइड क्या है, पायरिनॉइड की भी चर्चा कर लेते हैं। तो pyrenoid Centre for formation of starch, starch like substance, ठीक है। और इसको हम क्या कहेंगे? पैरामाइलॉन, पैरामाइलॉन। तो स्टार्च मतलब यहाँ भोजन किस रूप में संचित हो रहा है? पैरामाइलॉन के रूप में, ठीक है। तो और अगर आगे हम बात करें कि यूग्लीना में रिजर्व फूड क्या है, तो रिजर्व फूड, रिजर्व फूड क्या है? पैरामाइलॉन, ठीक है। ये एक तरह का स्टार्च ही है, ठीक है। पैरामाइलॉन के रूप में यहाँ भोजन संचित होता है, याद रखिएगा। और जंतुओं में मतलब मनुष्य में भोजन किस रूप में संचित है? ग्लाइकोजन के रूप में। प्लांट में आप जानते ही हैं प्लांट में किस रूप में? स्टार्च के रूप में। उसी तरह से यूग्लीना में जो भोजन संचित है वो पैरामाइलॉन के रूप में संचित है, ठीक है। तो रिजर्व फूड यहाँ हो गया आपका पैरामाइलॉन। तो पैरामाइलॉन क्या है? अगर हम पैरामाइलॉन की बात करें तो ये पैर पॉलीसेकेराइड है, ठीक है। पैरामाइलॉन इज पॉलीसेकेराइड, ठीक है। ये क्या है? पॉलीसेकेराइड है। चलिए, हमने बात की कि पैरामाइलॉन क्या है, ये पॉलीसेकेराइड है, ठीक है। और एक चीज़ और इसमें और जानिएगा आपकी, ये सिमिलर टू स्टार्च है, सिमिलर टू स्टार्च, ठीक है। स्टार्च के क्या है? सिमिलर है लेकिन आइडेंटिकल नहीं है, ठीक है। स्टार्च के समान तो है बट नॉट आइडेंटिकल, ठीक है, मतलब नॉट आइडेंटिकल टू स्टार्च। अब आखिर सिमिलर है तो फिर आइडेंटिकल क्यों नहीं है? आप जानते हैं कि स्टार्च जो होता है वो आयोडीन के साथ अगर इसको मिक्स किया जाए तो वो ब्लू रंग प्रदान करता है, ठीक है। याद रखिएगा, starch mixed with iodine, iodine के साथ अगर क्रिया कराने पर वो कैसा रंग देता है? ब्लू कलर देता है। लेकिन यहाँ पैरामाइलॉन क्या है, आयोडीन के साथ रिएक्ट कराने पर या मिक्स करने पर ये ब्लू रंग नहीं देता है, ठीक है। याद रखिएगा, पैरामाइलॉन आयोडीन के साथ क्रिया कराने पर ब्लू रंग नहीं देता है, इसलिए ये क्या है, स्टार्च के आइडेंटिकल नहीं है। सिमिलर तो है, स्टार्च की तरह ही है, जैसे स्टार्च भी क्या पॉलीसेकेराइड है, वैसे पैरामाइलॉन भी क्या है, पॉलीसेकेराइड है, लेकिन वो ब्लू डाई मतलब कि आयोडीन के साथ क्रिया करके ब्लू रंग प्रदान करते हैं स्टार्च, जबकि पैरामाइलॉन में यह क्रिया देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है, याद रखिएगा।
न्यूट्रिशन की बात करें, ठीक है, तो न्यूट्रिशन तो आप जानते ही हैं कैसा होता है यूग्लीना में, तो यूग्लीना आर मिक्सोट्रॉपिक, ठीक है, कैसे हैं, मिक्सोट्रॉपिक हैं ये। Mixotrophic that means holophytic and holozoic, that means animal like and plant like. Clear है? तो न्यूट्रिशन कैसा है, मिक्सोट्रॉपिक है, याद है। चलिए लोकोमोशन की बात करें, लोकोमोशन इन लोकोमोशन, ठीक है, तो लोकोमोशन की बात करें तो यहाँ चूंकि ये क्लासिफिकेशन में भी पढ़ा हमने, ये मैस्टिगोफोरा है, तो यहाँ जो मूवमेंट होगा वो फ्लैजलर मूवमेंट देखने को मिलेगा। तो फ्लैजलर मूवमेंट, ठीक है, मूवमेंट कैसा है, फ्लैजलर मूवमेंट देखने को मिल रहा है, ठीक है। जो मूवमेंट होगा उसको हम यूग्लिनॉइड मूवमेंट या मेटाबॉलिक मूवमेंट, ठीक है, मेटाबॉलिक मतलब थ्रू पेलकिल, पेलकिल के द्वारा जब हो रहा हो मूवमेंट तो उसको क्या कहेंगे, मेटाबॉलिक, या फिर वर्म लाइक व्रिगलिंग, जैसे कीड़ा कोई सरक रहा है उस तरह का व्रिगलिंग देखने को मिले तब भी उसको हम क्या कहेंगे, मेटाबॉलिक मूवमेंट। तो वर्म लाइक व्रिगलिंग देखने को मिलेगा थ्रू पेलकल के द्वारा, और फ्लैजलर मूवमेंट तो देखने को मिल ही रहा है। क्लियर है, ठीक है। उसके बाद रेस्पिरेशन की बात करें हम, रेस्पिरेशन, ठीक है, यूग्लीना में रेस्पिरेशन, तो यूग्लीना जो होते हैं एरोबिक टाइप का रेस्पिरेशन देखने को मिलेगा, एरोबिक, ठीक है। एरोबिक मतलब in the presence of oxygen, oxygen के प्रेजेंस में क्या होते हैं, रेस्पिरेशन करते हैं, जिसमें गैसियस एक्सचेंज क्या होता है, बाय डिफ्यूजन होता है। तो गैसियस एक्सचेंज बाय डिफ्यूजन, ठीक है, और किसकी सहायता से, पेलकिल की सहायता से, याद रखिएगा यहाँ गैसियस एक्सचेंज एरोबिक टाइप का है, ठीक है, और पेलकिल के द्वारा होता है, सिंपल डिफ्यूजन के द्वारा। क्लियर है ना, इतना आप नोट कर लीजिए, फिर आगे चलते हैं और बात करते हैं हम यूग्लीना के बारे में। नोट कर लीजिए। चलिए हमने रेस्पिरेशन की बात कर ली, अब बात करते हैं एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स की। एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट या that means excretion की बात करें तो एक्सक्रीशन जो होता है वो ये अमीनोटेलिक होते हैं, अमोनोटेलिक, ठीक है। That means secretory waste product क्या होगा, अमोनिया होगा। याद रखिएगा सिक्रेटरी वेस्ट प्रोडक्ट क्या है, अमोनिया है, ठीक है। चलिए अब हम रिप्रोडक्शन की बात करते हैं। रिप्रोडक्शन in Euglena, ठीक है। तो यूग्लीना में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट होता है, तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट, ठीक है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसा है, एब्सेंट है, ठीक है। ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखने को मिलता है, तो asexual reproduction take place by binary fission या एंड मल्टीपल फिजन, एंड की बात करते हैं, एंड मल्टीपल फिजन, ठीक है, बाइनरी फिजन के द्वारा या फिर मल्टीपल फिजन के द्वारा देखने को मिलेगा, ठीक है, या फिर इंसिस्टमेंट के द्वारा, that means जब क्या हो अपने बॉडी के चारों ओर एक प्रतिरोधक भित्ति का निर्माण कर लें तो उस प्रक्रिया को क्या कहेंगे, इंसिस्टमेंट, ठीक है। अभी आगे बात करते हैं चारों तरफ म्यूसिलेज का पदार्थ का स्रावण करके, ठीक है। हमने बाइनरी फिजन में कई प्रकार के पढ़े थे, तो उसमें ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन जो होता है वो एब्सेंट होता है, तो transverse binary fission absent in Euglena, ठीक है। यूग्लीना में ट्रांसवर्स क्या होते हैं, एब्सेंट होते हैं, जबकि लॉन्गिट्यूडिनल बाइनरी फिजन प्रेजेंट, ठीक है, लॉन्गिट्यूडिनल बाइनरी फिजन क्या होते हैं, पाए जाते हैं, बाइनरी फिजन प्रेजेंट, ठीक है, under favourable condition, under favourable condition, favourable condition में जो होते हैं आपके बाइनरी फिजन देखने को मिलेगा, और कैसा लॉन्गिट्यूडनल बाइनरी फिजन देखने को मिलेगा, ठीक है। न्यूक्लियस जो होते हैं वो माइटोसिस के द्वारा डिवाइड होते हैं, तो न्यूक्लियस डिवाइड बाय माइटोसिस, ठीक है। यहाँ जो न्यूक्लियस होता है माइक्रोट्यूब्यूल्स तो पाए जाते हैं लेकिन स्पाइंडल का फॉर्मेशन नहीं करते हैं, तो in nucleus microtubule present but not form spindle, ठीक है, माइक्रोट्यूब्यूल्स तो पाए जाएंगे लेकिन स्पाइंडल का फॉर्मेशन नहीं करते हैं, याद रखिएगा। ठीक है, फिर मैंने आपको बताया कि क्या होते हैं इनके बॉडी के, यूग्लीना जो होता है अपने बॉडी के चारों ओर चिपचिपे पदार्थ का स्रावण करता है। तो mucilaginous body secrete, mucilaginous body secrete cyst, cyst बनाता है अराउंड यूग्लीना, यूग्लीना के चारों तरफ। ठीक है, जो इंसिस्टमेंट देखने को आपको मिलेगा, इंसिस्टमेंट क्या होते हैं, followed by longitudinal binary fission of 16 से 32 कोशिकाओं का एक समूह बनेगा। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि encystment followed by longitudinal binary fission, ठीक है, लॉन्गिट्यूडनल बाइनरी फिजन के बाद देखने को मिलेगा। ठीक है, with the formation of 16 to 32, 16 से 32 daughter individual embedded into mucilaginous mass. ठीक है, मतलब जो एक चिपचिपे पदार्थ का मास बनेगा उसमें 16 से 32 डॉटर सेल्स रहेंगे और उसी प्रक्रिया को हम उस चारों के उसको हम क्या कहेंगे, इंसिस्टमेंट कहेंगे। क्लियर है। और ये जो इंसिस्टमेंट है ये विभिन्न प्रकार के एल्गी के पालमेला स्टेज की तरह दिखाई देता है। तो it is resemble palmella stage resemble of many algae such as Chlamydomonas. ठीक है, क्लेमाइडोमोनास में जो पालमेला स्टेज बनता है, पालमेला अवस्था बनती है, ठीक है, जिसमें स्पोर के चारों ओर क्या होते हैं, चिपचिपे पदार्थ का आवरण बन जाता है, उसी को हम क्या कह रहे हैं यहाँ इंसिस्टमेंट के नाम से जानते हैं। ठीक है, और ये क्या करेगा, ये बचाने का काम करता है बॉडी को अनफेवरेबल कंडीशन में। ठीक है, तो protect the body During unfavourable condition, during unfavourable condition, ठीक है। और ये जो सिस्ट बनता है, जो म्यूसिलेजिनस पदार्थ है, cyst of Euglena made of carbohydrate, ठीक है, ये कार्बोहाइड्रेट के बने होते हैं, ठीक है। यहाँ याद रखिएगा palmella stage resemble to chlamydospore, मतलब क्लेमाइडोस्पोर में जो पाल्मेला स्टेज पाया जाता है वो इंसिस्टमेंट यूग्लीना के इंसिस्टमेंट के बिल्कुल समान होता है, ठीक है। तो ये तो था हमारा यूग्लीना। यूग्लीना के बारे में जितनी पूरी जानकारी होनी थी वो आपको मैंने बता दिया है, ठीक है। इससे संबंधित क्वेश्चन को आप देखिएगा कंपटीशन में किस तरह के पूछे गए हैं, ठीक है। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा, आज का सेशन कैसा रहा, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, अधिक से अधिक लाइक और शेयर कीजिए, ठीक है। और अगले टॉपिक के लिए हम अगला जीनस पढ़ेंगे अगले वीडियो में। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।